HareHrishna. तो आज हम आ, कार्तिक महात्म्य का श्रवण कर रहे हैं और पहले से जो कथा चल रही है तो उसी में जिस बिंदु पर समाप्त हुई थी उस बिंदु से आगे हम सुनेंगे। लेकिन पहले की कथा को हम फिर से एक बार दोहरा लेते हैं कि ये कथा इस प्रकार की चल रही है कि कांचीपुरी के राजा चोल हैं, जो बहुत बड़े भक्त हैं, महान भक्त हैं भगवान के, और उनकी प्रजा में भी जो है मतलब इतनी भक्ति है कि ना तो कोई दरिद्र है, ना कोई दुखी है, ना कोई पापी है। और आ, उनके ही राज्य में एक विष्णुदास नाम के ब्राह्मण हैं, जो कि भगवान अनंत शयन के मंदिर में रोज़ भगवान की पूजा करते हैं और भगवान का अभिषेक करते हैं और तुलसी दल और तुलसी मंजरी अर्पण करते हैं। तो एक बार राजा चोल आए और उन्होंने भगवान को मोती और मणि और सोने के फूलों से श्रृंगार किया, भगवान की पूजा की, और उस श्रृंगार में भगवान की शोभा देखने के लिए वो बैठ गए। <laughs> और उसी समय विष्णुदास आए जो ब्राह्मण थे, तो वो अपने रोज़ के नियम के अनुसार भगवान अनंत शयन को अभिषेक करते हैं और तुलसी दल तुलसी मंजरी से भगवान का जो है भगवान की पूजा करते हैं। तो उन्होंने राजा चोल की कोई परवाह नहीं की कि राजा है तो कोई सम्मान करें, और राजा ने भी कुछ ऐसा विचार नहीं किया कि उनका सम्मान होना चाहिए, क्योंकि भगवान के मंदिर में राजा का कोई महत्व नहीं होता है, सब जो है भगवान की दृष्टि में समान है। तो हाँ, उसमें तो राजा को कोई शिकायत नहीं हुई, लेकिन राजा को फिर शिकायत हुई इस बात से कि उन्होंने जो भगवान को मोती और मणि और सोने के फूलों से श्रृंगार किया था तो उसको जो है ढक दिया विष्णुदास ने, तो अपने तुलसी दल और तुलसी मंजरी से। तो राजा का भी जो है एक जो पक्ष था वो एक दृष्टि से सही था कि भगवान की शोभा जो है तुमने ढक दी। तो उन्होंने जो है विष्णुदास की निंदा की कि तुमने भगवान की शोभा को ढक दिया। हाँ, तो विष्णुदास ने राजा की निंदा की है कि आप भक्ति नहीं जानते हैं। हैं तो फिर राजा ने जो है मतलब और चुनौती दी कि तुम क्या भक्ति जानते हो, तुम तो निर्धन हो, तुमने क्या दान किया, तुमने क्या यज्ञ किए, तुमने कहाँ भगवान के मंदिर बनवाए हैं, तुम अपने को कैसे भक्त कहते हो। <laughs> तो विष्णुदास ने भी जो है मतलब राजा को चुनौती दी कि तुमने कितने भगवान के उपवास किए हैं, हैं, तुमने कितनी पूजा की। तो इस प्रकार से जो है जब राजा बहुत क्रोधित हो गए और जितने ब्राह्मण थे उनके सामने बोले कि अब देखो आ, मेरी भक्ति आ, से भगवान प्रसन्न होंगे या इसकी भक्ति से भगवान प्रसन्न होंगे, तो ये आप सब लोग देखिए, आप लोग गवाह हैं और मैं भगवान के पहले दर्शन करता हूँ या ये दर्शन करता है भगवान के पहले। इस प्रकार से राजा कह करके और अपने महल में चले गए और उन्होंने बहुत बड़ा यज्ञ चालू किया मुद्गल मुनि को अपना गुरु बना करके, और यही आ, बात जो है मतलब निश्चित करके कि मुझे भगवान के दर्शन हो। तो इस प्रकार से उन्होंने जो है बहुत बड़ा यज्ञ किया और बहुत ब्राह्मणों को भोजन करा रहे हैं और बहुत दान दे रहे हैं और यज्ञ चल रहा है, मंत्र पाठ हो रहा है। इस प्रकार से बहुत समय बीत गया और विष्णुदास जो है वहीं उसी मंदिर में रहते हुए उनको भी बहुत समय बीत गया, वो भी भगवान की, की भक्ति और पूजा में लगे थे। तो अब कार्तिक का महीना आया तो विष्णुदास का जो नियम था उसके अनुसार वो दिन में एक बार ही भोजन बनाते थे और भगवान को भोग लगा के खाते थे। तो एक बार क्या हुआ कि उन्होंने भोजन बनाया और भोग लगाने गए तो भोजन किसी ने चुरा लिया। अब वो बेचारे अकेले और क्षेत्र संन्यासी, तो उस स्थान से कहीं दूसरे स्थान में जा नहीं सकते और चोरी हो रही है तो उनके साथ और कोई सहायक भी नहीं है कि जो कि पता लगाए कि किसने चोरी की है और उनके भोजन की रक्षा करे। तो सात दिन तक लगातार उनका भोजन चोरी होता रहा और विष्णुदास सोचे सोच रहे हैं कि सात दिन से मैंने कुछ खाया नहीं है, अब तो मुझे अपने भोजन की रक्षा करनी है। तो छिप करके बैठ गए तो देखा कि उनका भोजन चुराने के लिए एक चांडाल आया है जो कि <laughs> बिल्कुल दुर्बल है और उसके शरीर में आ, मांस नहीं है, हड्डी नहीं है, आ, केवल हड्डी और चमड़ा ही उसके शरीर में है और बहुत कुरूप और काला आ, और बिल्कुल जैसे दुर्बल, कोई शक्ति नहीं है। तो वो जो है चुपचाप आया और भोजन को चुरा करके अब जाने लगा। तो विष्णुदास ने देखा कि ओहो, ये जो है चांडाल, ये तो बेचारा बहुत दुर्बल है, तो इसको तो भोजन की ज़्यादा आवश्यकता है। तो वो चूँकि महान भक्त थे विष्णुदास, तो उन्होंने उल्टा नहीं सोचा कि इसको मैं दंड दूँ, ये सात दिन से मेरा भोजन चुरा रहा है और मैं नहीं खा पा रहा हूँ। तो महानता थी विष्णुदास की। तो वो घी है की कटोरी लेकर के उसके पीछे दौड़े कि अरे तू ऐसे रूखा भोजन क्यों खाएगा, तू घी भी ले ले। तो घी देने के लिए, लेकिन वो तो अपनी तरह चोर था, अपनी तरह सोचने लगा तो भागने लगा, लेकिन भाग नहीं सका तो गिर गया। गिर गया तो विष्णुदास उसको जो है वस्त्र से पंखा करने लगे। और जब वो उठा तो चांडाल उठ के खड़ा हुआ तो विष्णुदास ने देखा कि साक्षात भगवान नारायण <laughs> चार भुजाएँ धारण किए, शंख चक्र गदा पद्म धारण किए और उनकी जो है सेवा में बहुत से गंधर्व हैं और देवता हैं और अप्सराएं नृत्य कर रही हैं। इस प्रकार से विष्णुदास जो है भगवान की स्तुति और प्रार्थना भी नहीं कर सके। तो उस समय भगवान ने विष्णुदास को अपनी छाती से लगाया और अपने समान रूप दे दिया। तो वैकुंठ में जो भक्त होते हैं तो भगवान के समान उनका रूप होता है। चार भुजाएं होती हैं, शंख चक्र गदा पद्म धारण किए होते हैं, पीत वस्त्र धारण किए हैं, लेकिन वो भगवान नहीं होते हैं। तो विष्णुदास को भी भगवान ने अपना सेवक बना दिया और अपना जैसा रूप दे दिया। और भगवान जो है श्रेष्ठ विमान में उसको बैठा करके और जा रहे हैं। तो अब वैकुंठ जा रहे हैं विष्णुदास भगवान विष्णु के साथ। और उस समय यज्ञ की दीक्षा लिए हुए राजा चोल ने देखा कि क्या हुआ, अरे ये जिससे मेरी स्पर्धा है कि मैं पहले जाऊंगा वैकुंठ या ये पहले जाएगा, तो ये मुझसे पहले जा रहा है और मैं आ, इस स्पर्धा में हार गया। तो राजा चोल ने मुद्गल मुनि को बुला करके कहा कि हे गुरुदेव, मैं आप मैंने आपको गुरु बनाया इसलिए कि मैं विष्णुदास से पहले वैकुंठ जाऊं, हाँ? लेकिन ये जो है जो यज्ञ है तो इससे तो भगवान प्रसन्न नहीं हुए और मैं तो वैकुंठ नहीं जा पा रहा हूँ और ये विष्णुदास वैकुंठ जा रहा है। तो इस प्रकार से राजा चोल ने आ, उनसे बोला, मुद्गल मुद्गल मुनि से बोला। तो यहाँ तक की कथा हमने पहले भी सुन ली है। अब आगे आ, की जो कथा है इसमें राजा चोल कह रहे हैं कि मैंने यज्ञ की दीक्षा लेकर वैष्णव क्षेत्र में अग्निहोत्र किया। देखिए, मतलब वैकुंठ जाने के लिए मैंने क्या किया, यज्ञ की दीक्षा ली। है? यज्ञ की दीक्षा लेने का मतलब है कि और कहीं जाएंगे नहीं, इसी स्थान में रहना। फिर वैष्णव क्षेत्र एक बहुत ही विशेष जो अब पवित्र स्थान है, तो उस स्थान में मैं यज्ञ कर रहा हूँ, फिर अग्निहोत्र कर रहा हूँ और दान आदि करके ब्राह्मणों की सब कामनाएं मैं पूरी कर रहा हूँ। तो मैं तो सब कुछ कर रहा हूँ। दीक्षितेन मया सम्यक क्षेत्रेस्मिन् वैष्णवे बहु हुतमग्नो कृता विप्रा दानाद्य पूर्ण मानसा। परंतु अब तक विष्णु भगवान मेरे ऊपर प्रसन्न नहीं हुए और विष्णुदास की भक्ति से ही प्रसन्न होकर हरि ने उसे प्रकट होकर दर्शन दिया है। हाँ, तो देखिए मेरा कितना बड़ा दुर्भाग्य है कि जिससे पहले मैं हाँ, भगवान के दर्शन करना चाहता था, हाँ, तो मुझे भगवान ने दर्शन नहीं दिए और उसको भगवान ने दर्शन दिए।
हम्म तो गुरु से वो शिकायत कर रहे हैं राजा चोल। तो ये तरीका है है ना? तरीका ये भी है कि गुरु से शिकायत करें, लेकिन गुरु की शिकायत नहीं करना है, लेकिन अपनी समस्या बताना है। तो राजा चोल ने जो है अपनी जो है आ, समस्या बताई, अपना दुख बताया कि मैं आपसे यही चाहता था कि मुझे पहले ही, हाँ, विष्णुदास से पहले ही वैकुंठ की प्राप्ति हो, है ना। तो ऐसा नहीं हुआ। नैवाद्यापि समय विष्णु प्रसन्नो जायते ध्रुवम विष्णुदासस्य भक्तेव साक्षात साक्षा साक्षात्कारं ददौ हरिः। इससे यह मालूम होता है, हुँ? कौन कह रहे हैं? राजा चोल कह रहे हैं। इससे यह मालूम होता है, है? किससे कह रहे हैं? मुदगल मुनि से कि हे मुनि, इससे ये मालूम होता है कि दान और यज्ञ से विष्णु प्रसन्न नहीं होते, भक्ति ही उनके दर्शन में मुख्य कारण है, अर्थात भक्ति ही से वे प्रसन्न होते हैं। तस्मात् दानस्य यज्ञस्य नैव विष्णु प्रसीदति भक्तिरेव परम तस्य निदानं दर्शने विभो। और गीता में भी भगवान यही कहते हैं, हैं? ना हम वेदैर्न तपसा न दानेन न चेज्जया शक्येव मेधो द्रष्टुम दृष्टवान माम यथा। ना हम यज्ञ ना हम दे दान, ना हम वेदैर्न ना हम वेदैर्न यज्ञश्च दाने न न चेज्जया, कि ना तो मैं वेदों के द्वारा, ना हम वेदैर्न यज्ञश्च, और ना यज्ञों के द्वारा, और ना दान के द्वारा, और ना तपस्या के द्वारा। ना हम वेदैर न तपसा न दाने न चेज्जया, न मैं वेदों के द्वारा न तपस्या के द्वारा, हाँ, न हम वेदे न तपसा न दाने, न दान के द्वारा, और न चेज्जया न यज्ञ के द्वारा, हाँ, सख्य एवं विधो द्रष्टुम, इस प्रकार से मुझे कोई नहीं देख सकता, मेरा दर्शन नहीं कर सकता। और फिर भगवान कहते भक्त्या तो नन्या शक्य अहम एवं विधोर्जुन। हाँ, ग्यारहवें अध्याय का श्लोक संख्या चौवन था, ना हम वेद न दाने, है। और इस श्लोक संख्या पचपन है, भक्त्या तो नन्या शक्य अहम एवं विधोर्जुन ज्ञातुम द्रष्टुम च तत्त्वेन प्रवेष्टुम चा परंतप। नहीं, क्षमा करना, तो ये है चौवनवा, और वो तिरपनवा था, ना हम वेद ना, तो तिरपनवा और चौवनवा। तो चौवनवें श्लोक में भगवान कहते हैं, भक्त्या तो अनन्या शक्ति अहम एवं विधोर्जुन, अनन्य भक्ति के द्वारा ही कोई मुझे ज्ञातुम द्रष्टुम च तत्त्वेन प्रवेष्टुम चा परंतप, मुझे जान सकता है, मुझे देख सकता है, है और मेरी लीला में प्रवेश कर सकता है। तो केवल एक विधि है, अनन्य भक्ति। तो यहाँ पर राजा चोल को अब व्यवहारिक ज्ञान हो गया। गीता में भगवान ने सिद्धांत बतलाया, लेकिन वो जो सिद्धांत है उसका प्रैक्टिकल हाँ, राजा चोल ने कर लिया। और प्रैक्टिकल क्या कर लिया कि उन्होंने जो है यज्ञ किया और दान किया, बहुत यज्ञ, बहुत बड़ा यज्ञ किया और बहुत दान किए, हैं, सब कुछ किया, लेकिन भगवान के दर्शन नहीं हुए। और जो विष्णुदास हैं वो केवल भक्ति, अनन्य भक्ति के द्वारा भगवान को प्रसन्न करते हैं, तो भगवान ने उनको दर्शन दिया। है? तो यही कह रहे हैं, तस्मादानस्य यज्ञस्य नैव विष्णु प्रसीदति भक्तिरेव परम तस्य निदानं दर्शने विभो। तो ये सब कथा आ, जो भगवान विष्णु के पार्षद पुण्यशील और शिशुल हैं, तो वो कह रहे हैं। और किससे कह रहे हैं? धर्मदत्त नाम के ब्राह्मण से कह रहे हैं, धर्मदत्त नाम के ब्राह्मण से कह रहे हैं, हैं? तो पुण्यशील और सुशील हैं, आप बोले कि आ, ऐसा कह कर के राजा ने अपने भांजे को राजगद्दी पर बैठाया। देखो राजा भी कितने बड़े भक्त हैं और कितना उनका दृढ़ निश्चय है, हैं? बहुत दृढ़ निश्चय है भगवान के चरणों में। तो राजा को हमें कम नहीं समझना चाहिए। <laughs> हैं? हमें राजा में दोष नहीं देखना चाहिए कि विष्णुदास तो पहले चले गए और राजा जो है, राजा को जो है भगवान के दर्शन नहीं हुए। भगवान के दर्शन नहीं हुए तो राजा ने अब क्या किया वो आप देखिए। राजा ने क्या किया, अपने भांजे को राजगद्दी पर बिठाया, क्योंकि बालकपन से ही वे यज्ञ की दीक्षा में रहे, इसलिए राजा के पुत्र ही नहीं हुआ था। <laughs> देखिए राजा की कितनी मतलब तपस्या है कि बचपन से ही वो यज्ञ में लगे रहे, तो विवाह किया या नहीं किया, जो भी हो, पुत्र हुआ ही नहीं, यानी स्त्री से संबंध ही नहीं किया, हाँ, और उनका पूरा जीवन इसी में बीत गया। तो भांजे को उन्होंने राजगद्दी पर बैठाया, है ना, भांजे को राजगद्दी पर बैठाया, हाँ, और अब जो है क्या करेंगे वो हमें देखना है कि राजा क्या करेंगे। अब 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 उनको राज्य नहीं चाहिए, राज्य सौंप दिया उन्होंने। हम्म। इत्युक्त्वा भागिनेयं स्वम् अभिषिञ्चन्नपासने आबाल्या दीक्षितो यज्ञे ह्यपुत्रत्वम् अगान्यतः। इसी कारण उस देश में अब तक भांजे ही राज्य के अधिकारी होते आ रहे हैं। तो तब से जो है ये प्रथा ही चल गई कि चोल देश के जो है राजा, हाँ, क्या करते हैं, अपने भांजे को ही राजगद्दी देते हैं। ये प्रथा चल गई तब से। हम्म। <clears throat> तस्मान् अद्यापि तद्देशे सदा राज्यां सहभागिनां स्वस्त्रिया एव जायन्ते तत्कृतावधिवर्तिनः।
तब राजा चोल यज्ञ स्थान में आए। देखिए तुरंत जो है उन्होंने एक्शन लिया कि विष्णुदास मुझसे आगे निकल गया है और मैं पीछे रह गया हूँ, तो मैं क्यों पीछे रह गया हूँ? हाँ? देखिए वैकुंठ जाने के लिए राजा इतने व्यग्र हैं कि राज्य को बिल्कुल लात मार दी, तुरंत तुरंत लात मार दी, मुझे वैकुंठ जाना है, विष्णुदास अगर वैकुंठ जा रहा है तो मैं क्यों पीछे रहूँ, मुझे भी वैकुंठ जाना है। ये जो है मतलब स्थिति है राजा की। एक राजा है ना, राजा क्या सोचता है? हाँ, हर कोई कैसे सोचता है? हर कोई ये सोचता है कि इस संसार में ही अपना घर बसाऊं और अपना जो है आ, जो भी आ, अपने सुविधा सुख सुविधाएं हैं तो उन उनकी व्यवस्था करूं, हाँ, और मुझे कोई दुख मिल रहा है तो दुख को दूर करूं, इस संसार में ही सुख का अपना घर बसा लूं। तो हर कोई सोचता है लेकिन संसार में दुख ही दुख है, संसार में सुख नहीं है। हर कोई सोचता है कि संसार में मैं सुख भोग लूँ, और वैकुंठ जाने की बात को कोई नहीं सोचता। लेकिन राजा चोल है ना, तो भगवान गीता में इस ऐसे लोगों के लिए कहते हैं, ये साम त्वन्तगतम पापम जनानाम पुण्य कर्मणाम ते द्वंद्व मोह निर्मुक्ता भजन्ते माम दृढ़व्रता। हैं, जिनके पाप नष्ट हो चुके हैं और जनानाम पुण्य कर्मणाम, वो जो बहुत पुण्य कर्म करने वाले हैं, हैं तो ते द्वंद्व मोह निर्मुक्ता, तो वो द्वंद्व के मोह से बिल्कुल मुक्त हो जाते हैं। सुख दुख जो मान अपमान, सुख दुख, ये सब जो द्वंद्व हैं, इनके मोह से मुक्त हो जाते हैं। वो चिंता नहीं करते मान हो रहा है, अपमान हो रहा है, सुख या दुख, उनको जाना है भगवान के धाम, क्या करना है इस संसार में रह करके, है ना। भजनते माम दृढ़व्रता, तो दृढ़ निश्चय के साथ मेरा भजन करते हैं। और राजा चोल ऐसे बहुत पुण्यात्मा हैं, हैं और निष्पाप भी हैं, जिनके पाप नष्ट हो चुके हैं और पुण्यों का बहुत बड़ा उनका जो भंडार है, हैं, वो बढ़ गया है। तो ऐसी स्थिति में राजा चोल ने क्या किया, क्या किया, हैं, द्वंद्व मोह निर्मुक्ता, हैं, ये राज्य का है जो सब हर प्रकार का मोह है उन्होंने छोड़ दिया, हैं, अपने भांजे को राजगद्दी पर बैठा दिया, हैं, और हाँ, ये भी नहीं सोचा कि उस भांजे को अभी राज्य आ, करने की प्रशिक्षण भी नहीं मिला है, राज्य करने का प्रशिक्षण भी नहीं मिला है, हैं? अब वो प्रशिक्षण वो मंत्री लोग हैं जो जैसे करना होगा करेंगे, मुझे अब जो है वैकुंठ जाना है। तो ये जो है तरीका है, है ना। नहीं तो हर कोई यही सोचता है कि नहीं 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 मुझे अभी हाँ, मरना नहीं है, अभी तो मुझको ये काम करना है, अभी तो मुझको ये काम करना है, और मौत उसको जो है ले जाती है।
कोई नहीं मरना चाहता। सोचता मेरा भी ये काम अधूरा, मेरा काम ये रुका है, मेरा काम वो रुका है, हैं? लेकिन राजा ऐसे हैं, राजा राजा चोल है ना, तो उन्होंने क्या किया, हम्म, है, क्या किया उन्होंने कि आ, अब यज्ञ स्थान में आकर के अग्नि के सामने खड़े हो गए। तो यज्ञ की अग्नि, यज्ञ की अग्नि कितनी बड़ी अग्नि, उन्होंने बहुत बड़ा यज्ञ किया था, तो बहुत बड़ा कुंड बनवाया और तो उसमें अग्नि भी जो है मतलब कितनी प्रज्वलित होगी, हैं, कितनी बड़ी अग्नि प्रज्वलित होगी। तो यज्ञ कुंड के सामने खड़े हो गए और भगवान विष्णु की प्रार्थना करने लगे। यज्ञावाटं ततोभ्येत्य वह्निकुण्डाग्रता स्थितः त्रैरुचैर्व्याजहाराशु विष्णुं बोधयन् तदा। अब क्या कर रहे हैं, भगवान विष्णु की प्रार्थना करने लगे, भगवान विष्णु की प्रार्थना करने लगे, है ना। तो पहले तो सोचा था कि मेरे यज्ञ के द्वारा भगवान स्वयं आएंगे, साक्षात प्रसन्न होकर के आएंगे, लेकिन जब देखा कि भगवान प्रसन्न नहीं होते हैं यज्ञ के द्वारा, तो उन्होंने प्रार्थना शुरू कर दी, है ना। तो प्रार्थना के द्वारा ही भगवान को आकृष्ट किया जाता है, हैं। जैसे कि माता को जो है, जो बच्चा है तो वो चाहे जितना भी अच्छे अच्छे काम करे, लेकिन माता को जो है वो आकर्षित नहीं कर सकता, क्योंकि आ, वो बच्चे के जितने भी खेल होते हैं तो माता के लिए कुछ भी उनका महत्व नहीं है। लेकिन जब बच्चा रोए तो फिर जो है माता उसके पास आती है। तो इसी प्रकार से राजा चोल ने अब प्रार्थना करना शुरू किया। हम्म, हम्म, अच्छा, प्रार्थना करना शुरू किया, क्या कहा कि हे विष्णु, मन वाणी और शरीर से मुझे स्थिर भक्ति करने की सामर्थ्य दीजिए। ये मांगा, हे विष्णु, मन वाणी और शरीर से मुझे स्थिर भक्ति करने की सामर्थ्य दीजिए। ऐसा कहकर वो राजा सबके देखते देखते अग्निकुंड में कूद पड़े। देखो, अग्निकुंड में है राजा कूद पड़े कि मुझे जो है आप वो दीजिए, है ना। तो ये है मतलब एक तीव्र पुकार, भगवान को जो है तीव्रता से पुकारा उन्होंने, तीव्रता से पुकारा है कि अगर जो है आप मुझे नहीं देते हैं तो मेरा अग्नि में जलना ही अच्छा है। तो इस प्रकार से यज्ञ कुंड में कूद पड़े। विष्णु भक्तिम स्थिराम देहि मनोवाकाय कर्म भी इत्युक्त्वा सोपदन्वहनौ सर्वेषामेव पश्यताम। सब लोग देख रहे हैं राजा के जो है इस कार्य को सब लोग देख रहे हैं। और जब राजा भगवान की भक्ति हाँ, पाने के लिए अग्नि में कूद रहा है तो प्रजा अगर देखेगी तो उसको भी कैसा हाँ, लगेगा, कैसी प्रेरणा मिलेगी। तो ऐसे राजा होने चाहिए। अगर ऐसे राजा होते हैं तब कहीं प्रजा कैसी होगी, यथा राजा तथा प्रजा।
हैं? लेकिन राजा लोग क्या करते हैं? राजा लोग जो है अपनी सुरक्षा में जो है मतलब लगे रहते हैं, अपना खाना, अपना सोना, अपनी सुरक्षा, हैं, और अपने भोग लगे रहते हैं। तो प्रजा क्या सोचती है कि यही जीवन का लक्ष्य है, जैसे राजा वैसी प्रजा। तो प्रजा भी इसी प्रकार से अपने खाने, सोने और अपनी सुरक्षा में और भोगों में लगी रहती है। तो इस प्रकार से जो है राजा की तरह प्रजा होती है। तो राजा चोल जो है अग्निकुंड में कूद पड़े। हम्म। विष्णु भक्तिम स्थिराम देहि मनोवाकाय कर्म भी इत्युक्त्वा सोपतन वहनो सर्वेषामेव पश्यताम। तब महर्षि मुद्गल ने क्रोध से अपनी शिखा उखाड़ डाली। अब महर्षि मुद्गल ने भी क्रोध से, उनको क्रोध आया। क्रोध किसके ऊपर आया? अपने ही ऊपर आया क्रोध। यहाँ पर महर्षि मुद्गल को क्रोध जो आया वो राजा के ऊपर नहीं आया, हा? या और किसी के ऊपर नहीं आया, अपने ही ऊपर आया क्रोध कि राजा का तो पक्ष बिल्कुल सही है कि उन्होंने यज्ञ मुझसे करवाया कि भगवान प्रसन्न होकर के दर्शन दें, लेकिन मैं भगवान के दर्शन नहीं करा सका और राजा को अग्निकुंड में कूदना पड़ा। तो महर्षि मुद्गल ने क्रोध से अपनी शिखा उखाड़ दी। आप सोचिए, शिखा कोई व्यक्ति अगर अपने हाथ से पकड़ करके उखाड़े तो कितना कष्ट होगा, है ना। तो कोई नहीं, एक बाल भी अगर उखड़ जाता है तो बड़ा बड़ा कष्ट होता है। लेकिन उन्होंने क्रोध से अपनी शिखा उखाड़ दी। तब से अब तक उस गोत्र वाले शिखाहीन होते आ रहे हैं। मुद्गल गोत्र के जो ब्राह्मण हैं उनकी शिखा नहीं होती, तब से अब तक ऐसा हो रहा है। मुद्गलस्तु तथा क्रोधान शिखामुत्पाट्य उपाट्यस्य सुखम ततस्त्वद्यापि तन्गोत्रे मुद्गला विशिखा भवन। उसी समय भक्त वत्सल भगवान कुंड की अग्नि से प्रकट होकर चोल को छाती से लगाकर श्रेष्ठ विमान पर चढ़ा लिया। तो देखो <laughs> एक विमान पर विष्णुदास को लेके भगवान जा रहे हैं वैकुंठ, हैं, और अभी भगवान क्या है, अग्निकुंड में ही प्रकट हो गए और चोल की रक्षा कर ली। तो राजा चोल अग्नि में नहीं जले और भगवान ने चोल को भी छाती से लगाया, जैसे विष्णुदास को छाती से लगाया था, चोल को भी छाती से लगाया, हैं, और भगवान जो है चोल को भी विमान में, हैं, चढ़ा करके ले जा रहे हैं। हम्म। तावदाविर्भूत विष्णु कुंडाग्नो भक्त वत्सलां तमालिंगे विमानाग्रम समारोहयद अच्युतः।
हम्म, उसे हृदय से लगाकर नारायण ने अपनी स्वरूपता दे उसके तथा देवताओं के साथ देवेश भगवान वैकुंठ को चले गए। तमालिंग्यात्मसारूप्यं दत्त्वा वैकुंठ मंदिरं तेन वैसा देवेशो जगाम त्रिदशैर्वृतः। तो यहाँ पर ये बताया गया है कि भगवान जो है विमान पर बिठा करके राजा चोल को भी वैकुंठ ले गए। तो इस प्रकार से यही समझना चाहिए कि विष्णुदास और राजा चोल दोनों ही वैकुंठ गए और एक साथ ही गए। हैं? तो राजा नहीं चाहते थे कि वो पीछे रहें, वैकुंठ जाने में पीछे ना रहें, है ना। इसके लिए उन्होंने जो है अग्निकुंड में कूद पड़े। और केवल ये नहीं कि आ, सोच रहे थे कूदूं कूदूं, नहीं, कूद ही पड़े अग्निकुंड में। इतना बड़ा जो है उन्होंने त्याग किया। हाँ, तो भगवान के लिए इतना बड़ा जो है उन्होंने कार्य किया, साहस का कार्य किया। तो भगवान जो है विष्णुदास की जैसी भक्ति उसी प्रकार की भक्ति राजा चोल की, है, तो दोनों बराबर ही निकले, है ना। तो भगवान ने विष्णुदास को पुण्यशील नामक अपना द्वारपाल बनाया और राजा चोल को सुशील नामक अपना द्वारपाल बनाया। हम्म। यो विष्णुदासः सतु पुण्यशीलः यश्चोल भूयः सुशील नाम्नां एतावभूतं तत्समरूप भाजो द्वास्थो कृतो तेन रमा प्रियेण। तो ये पुण्यशील सुशील ही कथा सुना रहे हैं और वास्तव में अपनी ही कथा सुना रहे हैं। <laughs> ये विमान लेकर के जो आए थे कलहा राक्षसी को वैकुंठ ले जाने के लिए, तो वे पुण्यशील सुशील स्वयं अपनी कथा सुना रहे हैं, हैं कि हम दोनों ही हैं वो, हैं। तो जो पुण्यशील हैं वो विष्णुदास नाम के ब्राह्मण हैं और सुशील हैं वो चोल नाम के राजा हैं। तो इस प्रकार से विष्णुदास और आ, राजा चोल, हाँ, भगवान ने दोनों को जो है अपना द्वारपाल बनाया। और कैसे द्वारपाल बनाया कि एक ही द्वार में दो द्वारपाल रहते हैं, तो एक जोड़ी, तो द्वारपालों की एक जोड़ी, तो वैकुंठ के अनेक द्वार हैं, है ना। तो किसी द्वार में जय विजय द्वारपाल हैं, तो ये जय विजय नाम भी एक जैसे हैं और एक ही द्वार में ये दोनों रहते हैं। उसी प्रकार से पुण्यशील सुशील भी वैकुंठ के किसी एक द्वार में रहते हैं और नाम में भी कुछ समानता है, पुण्यशील और सुशील, है ना। उसी प्रकार से किसी द्वार में नंद और सुनंद नाम के द्वारपाल हैं, तो उनके भी नाम एक जैसे, है ना, नंद और सुनंद। तो इस प्रकार से ये पुण्यशील सुशील भगवान के द्वारपाल हैं और इस समय भगवान का विमान लेकर के वैकुंठ से आए हैं किसको लेने के लिए? कलहा नाम की राक्षसी को लेने के लिए। तो आ, इस कथा में अभी कार्तिक महात्म्य का बाईसवां अध्याय पूरा हुआ। इति श्री पद्म पुराणे कार्तिक महात्म्य द्वाविंशोध्याय। धन्यवाद। हरे कृष्णा।